हेलो एवरीवन, मैं हूँ Meera patel और आप देख रहे हैं Meera Patel flavour and taste. तो मैं लाई हूँ आज हरे मसाले वाली हरे मटर आलू की ghugri, जिसे सलोनी भी कहा जाता है। तो अभी हम इसको बनाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और जो साइड में बेल आइकन है उसे भी ऑन कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने नए आलू लिए हैं। मैंने इसको दो आलूओं को कट करके बड़ा बड़ा मैंने वॉश कर लिया था अच्छे से और इसके मैंने छिलके नहीं उतारे हैं। और मैंने लिए हरी मटर। हरी मटर को भी मैंने अच्छे से धो लिया था। तो चलिए मसाला पीसते हैं। तो मैंने लिया है ढेर सारा हरा धनिया। तो इसमें हरे धनिया का ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो अभी हम लेंगे सात आठ कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। है और सात आठ मैंने मिर्ची ली है क्योंकि हम इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने वाले हैं। तो चलिए पीस लेते हैं इसको फाइन करके। उससे पहले थोड़ा सा हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो अभी हम इसको पीस लेंगे। तो हमने हरा मसाला अपना पीस लिया है। तो अभी हम गैस की तरफ चलेंगे। तो गैस पर मैंने रख ली है लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो डाल दिया हमने खाने वाला तेल और अभी आलूओं को हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। आलूओं को हमें चारों तरफ से अच्छे से फ्राई करना है। हमें फिफ्टी परसेंट ही पकाना है आलूओं को। तो आलू लगभग हमारे फ्राई हो गए हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। तो अभी हम हरी मटर को भी ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। हम आलू और मटर को इसलिए फ्राई कर रहे हैं क्योंकि बाद में हमें ज़्यादा देर इसको पकाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आलू मटर को हम लास्ट में पकाते हैं तो हमें पानी डालना पड़ता है काफ़ी सारा और काफ़ी टाइम लग जाता है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट हो इसलिए हम इसको फटाफट से फ्राई करके निकाल लेंगे और उसके बाद हम पकाएंगे। तो मटर को अभी पकने में थोड़ा सा एक मिनट दो मिनट जाएगा, तो उसको सॉफ्ट होने के लिए हम इस पर एक ढक्कन लगा देंगे ताकि मटर अच्छे से हमारी सॉफ्ट हो जाए। तो गैस को हमने लो कर दिया है। अभी हम इसको ढक के एक मिनट के लिए पकाएंगे। तो मटर हमारी लगभग सॉफ्ट हो गई है, थोड़ी सी फ्राई हो गई है। चलाते हुए मटर को हम थोड़ा सा और फ्राई कर लेंगे। तो बस लगभग हमारी मटर हो गई है फ्राई। तो हम इसको अभी निकाल लेंगे उसी प्लेट में जिसमें हमने अपने फ्राई वाले आलू निकाले हैं। तो उसी तेल में हम अपना तड़का मारेंगे। तो मैंने दो तेज पत्ते लिए हैं, अगर आपको तेज पत्ता नहीं डालना है तो मत डालिए। मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच जीरा डाला है और दो पिंच हींग डाली है। मसालों को चला लेंगे और फिर डालेंगे इसमें हम अपना हरा मसाला।
और जार में जो थोड़ा सा मसाला रह गया था उसमें थोड़ा सा पानी डाल के पानी डाल देंगे मसाले में। तो मसाले को अच्छे से पकाएँगे। सिर्फ एक दो मिनट के लिए हमें मसाला पकाना है। तो अभी इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अच्छे से चला लेंगे मसाले को और अच्छे से इसको जब तक तेल नहीं सेपरेट हो जाता है तब तक पकाएंगे। देखिए तेल हमारा हो गया है। तो अब इसमें डालेंगे हम kitchen king masala. Kitchen king मस, किंग मसाला ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो मत डालिए, आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। बट मैंने टेस्ट के लिए इसमें किचन किंग मसाला डाला है, मुझे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो बस मसाला हमारा हो गया है। अभी हम डाल देंगे इसमें अपने फ्राई किए हुए आलू मटर। तो लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं हम, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लोहे की कढ़ाई में। तो मैं आपसे सजेस्ट करूँगी अगर आप कभी भी घुघरी बनाएं या कोई भी हरी सब्ज़ी बनाएं तो लोहे की कढ़ाई में ज़रूर बनाएं, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हरी सब्जियों का। और मेन तो ये है कि हमें इससे बहुत बेनिफिट्स होते हैं लोहे की कढ़ाई में खाना बनाने से। अब तो आजकल के ज़माने में लोहे की कढ़ाई को कोई यूज़ ही नहीं करता है। तो हमने पाँच मिनट के लिए इसको ढक कर पका लिया था। तो आलू और मटर हमारे फिफ्टी परसेंट पक चुके हैं। अभी हम इसको एक बार चेक करेंगे अच्छे से चलाते हुए। तो एकदम लुटपुटी सब्जी बनानी है। अगर आप इसको पराठे या पूरी से खाना चाहते हैं तो इसकी गीली रख लें, इसमें थोड़ा पानी और डाल दें। मैं इसको गीला नहीं बना रही हूँ क्योंकि मैं इसको ऐसे ही खाऊंगी। तो हम ऐसे ही खाने वाले हैं, चम्मच से ऐसे भी खाया जाता है इसको, बहुत ही अच्छी लगती है। तो आलू फोड़ के मैंने देख लिया है, हमारे आलू पक चुके हैं, लगभग हमारी सब्जी हो गई है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं, गर्मा गर्म परोसते हैं। तो मेरी सब्जी का कलर इसलिए डार्क हो गया क्योंकि मैंने लोहे की कढ़ाई में बनाई है। अगर आप कभी भी लोहे की कढ़ाई में हरी सब्जी बनाएं तो उसको तुरंत निकाल लें, क्योंकि उसका रंग और भी ज़्यादा चेंज हो जाता है। तो देखिए कितनी लुटपुटी सी तैयार हुई है हमारी हरे मटर की और आलू की सब्जी। तो आप भी गर्मा गर्म बनाइए, सबको खिलाइए और इन्जॉय कीजिए। तो देखिए कितनी मज़ेदार और कितनी गरम गरम टेस्टी और चटपटी सी सब्जी बनी है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.